टॉपिक देख के समझ ही गए होंगे कि मैंने आज किस टॉपिक को चुना है और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इनफैक्ट गर्भावस्था के दौरान आपको बहुत सारे लोग सलाह देने के लिए आ जाएंगे, ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए। तो आप किसी भी तरह की मिथ्स में मत फंसिए। जो सही बात है, जो एक्चुअल बात है, वो मैं आपको बताने वाली हूँ कि गर्भावस्था के दौरान क्या ब्रा और panty आपके लिए नुकसान हो सकता है या फिर सही हो सकता है। पूरी जानकारी आप ज़रूर लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Harshita verma है और आप लोग देख रहे हैं twins my world care. तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि ब्रा और panty का इस्तेमाल करना प्रेगनेंसी में सही है या फिर नहीं, क्योंकि देखिए हमारी जो दिनचर्या होती है उसमें एक बेसिक जो क्लोथ होता है वो होती है ब्रा और panty. मतलब हम लोग उसके बिना ये दिन शुरुआत नहीं कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारी जो महिलाएं होती हैं उनकी जो नाइट की जो रूटीन होती है उसमें वो उसे रिमूव करना ही पसंद करती हैं। तो चाहे आपकी प्रेगनेंसी है या फिर नहीं है, अगर आप रात में कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप रिमूव कर सकते हैं। आपके हिसाब की बात है आपको किस तरह से सोना है, क्योंकि बेहतर यही होता है कि सोने के टाइम पे आपके शरीर में बहुत ज़्यादा बंधन नहीं होना चाहिए। तो अगर आप फ्रीली चाहते हैं कि आपकी नींद अच्छी आए तो आप ब्रा panty का इस्तेमाल ना करें तो बेहतर है। रही बात आपको फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, सेकेंड ट्राइमेस्टर में या फिर थर्ड ट्राइमेस्टर में पैंटीज़ का या ब्रा का इस्तेमाल करना सही होगा या फिर नहीं होगा। अगर मैं फर्स्ट ट्राइमेस्टर की बात करूं तो उस समय आपके शरीर में बहुत सारे बदलाव तो आते ही आते हैं, हार्मोनली आते हैं बहुत सारे बदलाव, लेकिन आपको बेबी की ग्रोथ की जहां तक बात है तो उस समय आपके जो बेबी बम्प होते हैं वो आगे नहीं आते हैं, मतलब उस समय आपका पेट बिल्कुल सपाट रहता है। तो अगर आप panty का इस्तेमाल करते भी हैं या फिर ब्रा का इस्तेमाल करते भी हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, जब तक कि आपको दिक्कत ना हो। अगर आपको अनकंफर्टेबल लग रहा है, चाहे वो किसी भी ट्राइमेस्टर में, तो आप इमीडिएटली उसे उतार सकते हैं। आपकी अपनी कंफर्टेबिलिटी की बात है कि घर में आप जिस तरह से रहे आपकी खुद की चॉइस है, लेकिन अगर आप बाहर जा रहे हैं तो ऑब्वियस ही बात है कि इंसान प्रेफर करता है कि उन्हें अंडरगारमेंट पहनने चाहिए। रही बात सेकंड ट्राइमेस्टर की, आपके शरीर में तो ऑलरेडी बहुत सारे बदलाव आते हैं और ये बदलाव आपको फर्स्ट ट्राइमेस्टर से ही दिखते हैं और स्पेशली आपके ब्रेस्ट के साइज़ में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क आने लगता है। तो अगर आपकी ब्रा की साइज़ में आपको लगता है कि कसावट आ रही है या फिर आपको लगता है ये काफ़ी पहले ये लूज़ हुआ करता था लेकिन अभी आपकी ब्रेस्ट की साइज़ इंक्रीज़ हो गई, तो ऑब्वियस ही बात है कि ब्रेस्ट की साइज़ इंक्रीज़ हो जाएगी तो आपको अनकंफर्टेबल लगने लगेगा। तो आप अगर चाहो तो आप रात के टाइम पे इसे रिमूव कर सकते हैं और दिन के टाइम पे आपको अपने जो ब्रा का या फिर panty की जो नंबर है उसको एक साइज़ या ज़्यादा ही लेना चाहिए, जिससे कि आपको हल्का सा लूज़ भी रहेगा और आपको लगेगा कि मैंने पहना भी हुआ है, तो आप दोनों हिसाब से कंफर्टेबल हो, पहन के भी कंफर्टेबल हो और वो थोड़ा सा लूज़ भी रहेगा, उससे भी आप कंफर्टेबल हैं। क्योंकि इस समय जो सेकेंड ट्राइमेस्टर होता है स्पेशली इसमें हार्ट बर्न होना बहुत ज़्यादा देखा जाता है। पहले ट्राइमेस्टर में तो आपके ब्रेस्ट में बदलाव आता है, दूसरे में आपको सीने में जलन वगैरह भी होती है, साथ ही साथ आपके ब्रेस्ट में इचीनेस भी आ सकती है, क्योंकि इस समय आपके ब्रेस्ट की साइज़ इंक्रीज़ हो रही है तो मसल्स आपकी खींचेंगी या फिर जो जो लैक्टेटिंग ग्लैंड्स होते हैं, जो कि मिल्क प्रोडक्शन वाले जो ग्लैंड होते हैं, उनमें भी वृद्धि आती है। तो आपके bra का नंबर बढ़ता है तो उससे आपको इरिटेशन होती है। तो कोशिश करिए कि रात के वक्त आप इसे उतार सकते हैं और दिन में आप एक नंबर लूज़ भी रख सकते हैं। रही बात आप थर्ड ट्राइमेस्टर की, तो थर्ड ट्राइमेस्टर में और भी ज़्यादा बदलाव आते हैं। बेली बम्प भी आगे बढ़ रहा होता है और साथ ही साथ ब्रेस्ट का नंबर और बढ़ रहा होता है। तो डिपेंड करता है कि आप किस तरह से कंफर्टेबल हैं। अगर मान लीजिए कि आप दिन में कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप दिन में भी अपने हिसाब से रिमूव कर सकते हैं। सोने के टाइम पे, दोपहर के टाइम पे अगर आप रिमूव करके सोना चाहते हैं तो आपकी मर्ज़ी, या फिर आप एक नंबर साइज़ अगर आप इसको बढ़ाना चाहते हैं तो बढ़ा भी सकते हैं और उतारना चाहते हैं तो वो भी आपकी मर्ज़ी है। लेकिन बेहतर क्या होता है कि आपको bra पहननी चाहिए, दिन दिन में भी पहननी चाहिए, एक या दो नंबर ही आप बड़े ले लीजिए, लेकिन आप bra पहनिए ज़रूर। panty में अगर आप कंफर्टेबल नहीं है, क्योंकि panty में जो रबड़ होती हैं उससे आपको काफ़ी इरिटेशन हो सकती है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि अगर आप नई panty भी लीजिएगा, अगर साइज़ कितनी भी बड़ी रहे लेकिन फिर भी उसकी इलास्टिक काफ़ी ज़्यादा हैवी होती हैं, तो अगर आपको दिक्कत हो रही है तो आप panty को स्किप कर सकते हैं, bra को पहन लीजिए। और कई बार होता क्या है कि बहुत सारी लेडीज़ अपने जो पैंटीज़ होती हैं उनको वो अलग-अलग फैब्रिक की ले लेती हैं, जिससे भी उन्हें परेशानी होती है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा आपकी वेजाइनल डिस्चार्जेस होते हैं थ्रू आउट the pregnancy, आपको बहुत सारे डिस्चार्ज देखने के लिए मिलते हैं। कई बार वो डिस्चार्ज बहुत अलग-अलग भी तरह के हो सकते हैं, लेकिन अगर आपकी panty कॉटन की नहीं है तो इससे आपकी इरिटेशन और बढ़ जाएगी, आपको इचिनेस भी होगा, रेडनेस भी होगा, रैशेस भी होगा, तो ये कहीं ना कहीं आपको इन्फेक्शन हो जाएगा। तो इन सब से बचने के लिए अगर आप panty को रिमूव करना चाहते हैं तो आप रिमूव कर सकते हैं। आप सिंपली जो घर का पैजामा पहनते हैं, सलवार पहनते हैं, उसमें आप स्विच हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इस समय आपकी कंफर्टेबिलिटी ज़रूरी है। रही बात आपको bra कब पहननी चाहिए, अगर आपकी डिलीवरी हो गई है, बच्चा आपको फीड ले रहा है, यानी कि ब्रेस्ट फीडिंग अगर आप करा रहे हैं, तो उस समय आप अगर हॉस्पिटल में भी हैं तो आपको नर्सेज यही गाइड करेंगी कि आपको bra ज़रूर पहननी चाहिए, भले आप panty पहनिए ना पहनिए, क्योंकि देखिए panty पहनना भी ऑब्वियस होता है, क्योंकि आपका जो नेक्स्ट जो 40 दिन होता है इस समय आपको लोकिया हो रहा होता है, यानी जो वजाइनल डिस्चार्जेस होते हैं, चाहे आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो या फिर सी सेक्शन हो, तो उस समय आप panty तो पहनिएगा ही पहनिएगा क्योंकि पैड यूज़ करना है। लेकिन bra के टाइम पे भी आप bra को स्किप मत करिए, क्योंकि bra अगर आप पहनते हैं तो उससे आपकी बॉडी की शेप अच्छी रहती है, ब्रेस्ट में सैगिनेस नहीं आता है, मतलब ब्रेस्ट आपके लटके लटके से नहीं लगेंगे, बाद में आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन जिन महिलाओं ने अगर bra का इस्तेमाल नहीं करते हैं, वो अपनी जब ब्रेस्ट फीडिंग कराते हैं बच्चे को, तो उससे उन, उसके बाद में उनकी जो ब्रेस्ट होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा लटकी हुई सी हो जाती है, उनमें सैगिनेस आ जाती है। तो ये चीज़ें आपको नहीं करनी है। अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग करा रहे हैं तो आप ब्रेस्ट फीडिंग करने वाली जो स्पेशली जो ब्राज होती हैं उनका इस्तेमाल करिए। कंफर्टेबल नहीं लग रहा है तो एक या दो नंबर ज़्यादा ले लीजिए, लेकिन फिर भी आपको bra पहननी चाहिए। ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके ब्रेस्ट को भी लेके। अगर उनकी फैब्रिक आप अच्छे क्वालिटी में लीजिएगा तो उसकी आपको बहुत अच्छी क्वालिटी मिल जाएगी, आपको फैब्रिक अच्छी मिल जाएगी तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो ब्रा का इस्तेमाल ज़रूर करिए, लेकिन कब? जब आपकी डिलीवरी हो जाती है तब, और आप ब्रेस्ट फीडिंग करा रहे हैं तो। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपनी भाभी के साथ, ननद के साथ, जिसके साथ, सहेलियों के साथ, जिसको भी आपको लगता है कि ये इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए उसके साथ ज़रूर शेयर करिए। Thank you so much for watching Twins My World Care.